आज हम बनाएंगे प्रॉन्स फ्राई, जो कि KFC के प्रॉन्स फ्राई से भी कहीं ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होंगे। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होंगे, अंदर से बहुत टेस्ट होगा प्रॉन्स के अंदर। और इसके साथ सर्व करने के लिए हम एक डिलीशियस से डिप भी बनाएंगे, जो कि हमारे प्रॉन्स फ्राई का टेस्ट दुगना कर देगी। अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। क्रिस्पी प्रॉन्स फ्राई बनाने के लिए मैंने 300 ग्राम के करीब प्रॉन्स लिए हुए हैं, जो कि क्वांटिटी में हैं तकरीबन 15 से 16। ऊपर जो वेन है यानी कि इंटेस्टाइन है वो निकली हुई है, लेकिन ये जो अंदर वाली साइड पर है ये हमको ख़ुद निकालनी पड़ेगी। तो इसके लिए एक टूथपिक ले लीजिएगा और इसको डीवेन कर लीजिएगा। तो इसको इस तरह से निकालेंगे जैसे कि धागा उधेड़ते हैं ना कपड़े में से, इस तरह से इसको निकाल लीजिएगा। एक इस तरह से एक सिरा पकड़िएगा, बाहर खींच दीजिएगा और इस तरह से ये बहुत आसानी से डीवेन हो जाएगी। इसके बाद हम इसको एक बार फिर से साफ़ पानी से धो लेंगे, उसके बाद हम इसको इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए सभी प्रॉन्स को मैंने डीवेन कर लिया है, बिल्कुल क्लीन हो चुके हैं ये। तो अब चलते हैं इनको मैरिनेट करने के लिए। तो चलिए अभी प्रॉन्स को हम कर लेते हैं मैरिनेट। इसमें कुछ मसाले डाल देंगे जिससे कि प्रॉन्स अंदर से बहुत टेस्टी लगते हैं। आधा टीस्पून के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक मिर्च डालिएगा। आधा टीस्पून लहसुन का पाउडर, आधा टीस्पून अदरक का पाउडर और आधा टीस्पून डालेंगे प्याज का पाउडर। अगर आपके पास ये तीनों पाउडर नहीं है तो तीनों का आप थोड़ा थोड़ा सा पेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा टीस्पून सफ़ेद दखनी मिर्च डाल देंगे और आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। दखनी मिर्च नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। एक टीस्पून डाल देंगे सिरका या फिर नींबू का रस। और ये आधा chicken cube है, ये मैं इसमें डाल रही हूँ, जो कि सिर्फ एक टेस्ट एनहेंसर का काम करता है, यानी कि थोड़ा सा टेस्ट एनहेंस कर देता है। आपके पास है तो डाल लीजिएगा, नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसके बगैर भी क्रिस्पी प्रॉन्स फ्राई बहुत टेस्टी बनते हैं। अब हाथों से बहुत अच्छी तरह से प्रॉन्स को मिला देंगे। हाथों से इसलिए मिलाएंगे ताकि जो मसाला है खूब अच्छे से हमारे प्रॉन्स में हर तरफ अच्छे से कोट हो जाए। तो यहाँ पर मसाला अच्छी तरह से कोट हो चुका है प्रॉन्स के ऊपर। तो बस 10-15 मिनट के लिए इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे। इस दरमियान हम इसकी क्रिस्पी सी कोटिंग बनाने के लिए एक प्रिपरेशन कर लेते हैं। दो तरह की कोटिंग बनानी है, एक लिक्विड कोटिंग यानी कि एक गीली कोटिंग बनाएंगे और एक सूखी। एक बोल में आधा कप ठंडा पानी लेंगे, पानी ठंडा ही लीजिएगा। वन बाय फोर टी स्पून नमक, वन बाय फोर टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर इसमें डाल देंगे और वन बाय फोर टी स्पून काले मिर्च डाल देंगे और वन बाय फोर टी स्पून डाल देंगे baking powder. Baking powder use करिएगा, अगर सोडा डाल रहे हैं तो फिर बस एक चुटकी डालिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा। अब हम डाल देंगे इसमें दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर या फिर आप अरारोट भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप कॉर्नफ्लावर की जगह पर एक अंडा यूज़ कर सकते हैं। सिंपली एक अंडा फेंटिएगा और इस ठंडे पानी में डाल दीजिएगा और ये हमारा घोल तैयार हो गया है। रख देते हैं इसको एक साइड में।
आपको बस इस बात का ध्यान रखना है, ये जो आपका घोल है ये ठंडा होना चाहिए। तो आप चाहें तो जब आप दूसरी तैयारी कर रहे हो तो इसको फ्रिज में रख दें। ये जितना ठंडा होगा उतने ही क्रिस्पी आपके प्रॉन्स फ्राई बनकर तैयार होंगे। इधर ड्राई कोटिंग बनाने के लिए एक छन्नी में एक कप डालेंगे मैदा और दो टेबल स्पून चावल का आटा इसमें डाल देंगे और दो टेबल स्पून डाल देंगे कॉर्नफ्लावर। चावल का आटा नहीं है तो फिर आप चार टेबल स्पून इसमें कॉर्नफ्लावर डाल लीजिएगा। आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून लहसुन का पाउडर और आधा टीस्पून प्याज का पाउडर डाल देंगे। आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर भी इसमें डालेंगे, जिससे कि हमारे जो प्रॉन्स हैं वो बहुत क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। हल्का सा इसको मिलाकर छान देंगे। छानने से ये जो कोटिंग है ये इवन हो जाएगी, मसाला अच्छी तरह से मैदे में मिक्स हो जाएगा चारों तरफ। एक बार इसको मिक्स कर लेंगे और ये हमारी ड्राई कोटिंग तैयार है। तो चलिए अब हम कोट कर लेते हैं प्रॉन्स को। प्रॉन का एक एक पीस लेंगे, पहले इसको मैदे के मिक्सचर में इस तरह से कोट करेंगे और फिर हमने जो कॉर्नफ्लावर का पानी का घोल बनाया हुआ है ठंडा, उसमें हम इसको डाल देंगे। बस दो तीन सेकंड के लिए डालेंगे, फ़ौरन निकाल लेंगे। और फिर से हमें इसको सूखे मैदे में कोट कर लेना है। वो जो हमने मैदे का मिक्सचर बनाया इसमें हम इसको अच्छी तरह कोट कर लेंगे। अब ये जो कोटिंग है इसको अच्छी तरह से कोट करिएगा क्योंकि ये हमारी फाइनल कोटिंग है इस तरह से। और ये जितना भी एक्स्ट्रा मैदा है इसको झाड़ दीजिएगा, इसको अच्छी तरह से झाड़ लीजिएगा। हमें इसमें फ़ालतू मैदा नहीं चाहिए, सिर्फ उतना ही चाहिए जो कि इसमें चिपक गया है। तो इस तरह से हम सारे प्रॉन्स के पीसेस कोट करके रख लेते हैं एक साइड में। आपको एक बात का ध्यान रखना है, मैदे में कोट करने के बाद आपको इसको काउंटर पे नहीं छोड़ना है ज़्यादा देर के लिए। अगर आप ज़्यादा देर के लिए छोड़ देंगे तो ये जो कोटिंग है ये बहुत हार्ड हो जाएगी। आपको इसी टाइम गैस के ऊपर तेल को गर्म होने के लिए रख देना है और इधर इसकी कोटिंग कर लेनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो उधर मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और सारे प्रॉन्स मैं पहले इस तरह से कोट कर लूँगी, उसके बाद हम चलते हैं इनको फ्राई करने के लिए। एक बैच में जितने प्रॉन्स फ्राई हो रहे हैं उतने अभी मैंने कोट कर लिए हैं। चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं। प्रॉन्स को फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने तेल मीडियम फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल को आपको प्रॉपर मीडियम गर्म कर लेना है। जब ये ठीक से गर्म हो जाए उसके बाद इसमें प्रॉन्स के पीसेस डालिएगा। अगर आपने ठंडे तेल में डाल दिए तो ये सारी कोटिंग तेल में बह जाएगी। और जब इसमें आप डाल दें प्रॉन्स के पीसेस तो आप इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए टच ना करें और गैस की फ्लेम को लोअर मीडियम रखेंगे। जब इसकी आउटर कोटिंग थोड़ी सी फर्म हो जाएगी उसके बाद ही हम इसकी साइड को बदलेंगे। अगर आपने पहले इसमें चम्मच लगा दिया तो सारी कोटिंग उतर जाएगी। तो ये देखिए अभी ये जो कोटिंग है फर्म हो गई है, एक से डेढ़ मिनट हो गया है। अब हम एहतियात के साथ इसकी साइड को बदल देंगे और इसको चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें प्रॉन्स नहीं पकाने होते हैं क्योंकि इनकी कुकिंग टाइमिंग बहुत कम होती है, चार पाँच मिनट में आराम से पक जाते हैं। अगर आप ज़्यादा पका देंगे तो फिर आपके प्रॉन्स चीवी से हो जाएंगे, सख्त हो जाएंगे। और हम इनको जब तक फ्राई कर लेंगे जब तक इसकी जो कोटिंग है वो गोल्डन और क्रिस्प नहीं हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक अच्छा सा कलर आ चुका है और हमारे प्रॉन्स फ्राई बनकर तैयार हैं।
कोटिंग भी एकदम फर्म है, अंदर से भी परफेक्टली डन होंगे, मैं आपको दिखाऊंगी अभी। और इस तरह से बहुत ही टेस्टी एकदम KFC स्टाइल, या फिर ये बोलें कि KFC से भी कहीं ज़्यादा टेस्टी हमारे प्रॉन्स फ्राई बनकर तैयार हुए हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, आप इनको एक बार बनाएं, मुझे पूरा यकीन है ये आपको बेहद पसंद आएंगे। चलिए अभी इन प्रॉन्स फ्राई के साथ सर्व करने के लिए एक टेस्टी सी डिप भी बना लेते हैं।
एक बोल ले लेंगे और इसमें डालेंगे दही। तो ये गाढ़ा दही है, फ्रेश दही है, खट्टा मीठा नहीं है। तो ये चार से पाँच टेबल स्पून मैंने दही लिया है, दो टेबल स्पून इसमें मेयोनीज़ डाल देंगे। अब डालेंगे one by four teaspoon garlic का पाउडर, यानी कि लहसुन का पाउडर। थोड़ा सा नमक डालेंगे, बहुत कम, थोड़ा सा मैंने डाला है, दो से तीन पिंच, और बहुत थोड़ा सा नींबू का रस, तकरीबन हाफ़ टी स्पून। और ये सफ़ेद दखनी मिर्च मैंने डाली है, आप चाहें तो काली मिर्च डाल सकते हैं, वन बाय फोर टी स्पून। और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और ये बहुत ही डिलीशियस सी हमारी डिप बनकर तैयार है। इस तरह की डिप आपने अक्सर क्रिस्पी फ्राइड चिकन के साथ खाई होगी,
तो अब इस डिप को आप क्रिस्पी प्रॉन्स फ्राई के साथ बनाएं, बहुत पसंद आएगी आपको। और यहाँ पर मैं आपको सुनाना चाहूँगी कितने क्रिस्पी हमारे प्रॉन्स फ्राई बनकर रेडी हुए हैं। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ट्राई कीजिएगा और अपने फीडबैक्स मुझको ज़रूर दीजिएगा आपके क्रिस्पी प्रॉन्स फ्राई कैसे बने। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।